इस पिक्चर में आपको दो टाइप के आदमी दिख रहे होंगे, एक इधर वाला जो कि बिल्कुल नॉर्मल चेस्ट के साथ है एंड एक इधर वाला जिसके अंदर एबनॉर्मल चेस्ट है। इस एबनॉर्मल चेस्ट को बोला जाता है बैरल शेप चेस्ट। बैरल का मतलब होता है कंटेनर जो कि पूरा गोल होता है। तो इस कंडीशन के अंदर जो चेस्ट होती है बिल्कुल गोल दिखने लगती है, बिल्कुल एक कंटेनर की तरह दिखने लगती है। इस टाइप की चेस्ट देखी जाती है क्रोनिक स्मोकर्स के अंदर जो कि लंबे टाइम से स्मोकिंग कर रहे होते हैं। इसके पीछे का लॉजिक ये होता है कि जब आप स्मोकिंग करते हैं तो आपके लंग्स के अंदर जो है कार्बन पार्टिकल्स इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं एंड एक टाइम बाद जो होते हैं आपके लंग्स के अंदर कुछ सेल्स होते हैं, मैक्रोफेजेस होते हैं जो उनको खाना शुरू कर देते हैं। कई बार क्या होता है वो मैक्रोफेजेस जो है लंग्स के टिश्यू को खाना शुरू कर देते हैं एंड लंग्स के जो टिश्यू होते हैं वो डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। आपके लंग्स के पास एक टेंडेंसी होती है रिकॉइल करने की। रिकॉइल मतलब वो अपनी जगह पर वापस आ जाते हैं अगर उनको आप खींचकर छोड़ देते हैं। तब ये लंग्स का टिश्यू डैमेज होता है तो उसकी रिकॉइल की टेंडेंसी चली जाती है, जिस वजह से टिश्यू वापस नहीं आ पाता अपनी जगह पर एंड ये ऑलवेज स्ट्रेच रह जाता है। इसका मतलब लंग्स का डायमीटर बढ़ जाता है, वॉल्यूम बढ़ जाता है, जिस वजह से चेस्ट की शेप अपनी जगह पर वापस नहीं आ पाती एंड ये गोल लगने लगती है बिल्कुल बैरल की तरह। इसलिए स्मोकर्स के अंदर जो है सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि उनका जो लंग्स का डायमीटर होता है, उनका जो चेस्ट का डायमीटर होता है वो ऑलरेडी बढ़ चुका होता है एंड उनके पास एक्स्ट्रा जगह नहीं होती है ब्रीद इन करने के लिए, इंस्पिरेशन के लिए। इसलिए जो है स्मोकर्स को जो है सांस लेने में भी प्रॉब्लम होती है।